असलाम उलेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्यकरतों सब खेरेस होंगे तो आज हम आए हुए हैं गड़न के अबडेट के लिए सबसे पहले आपको एक चीज दखाता हूं यहां पर जो हमारे मेरी गॉल के पढ़े हुए थे वह उमने यहां पर रख दिये हैं यह आपको न तो यह सुबह आज है तकरीबन 21 अक्टूबर और यहां पर देखें यह कुछ जो हमारे खेली में लगी थी एसिटिक जस्मींग की बेले तो वह मैंने लगा दी हैं इसमें और नीचे या ला यह क्या है बैए तो पूरी मिटी बे गई यह इसकी तो पानी के साथ निकल गई अलागे मैंने इसको साइड़ कागस भी दिया हुए लेकिन फिर पता नहीं क्यों तो इसको मैं साफ करता हूं और इसकी मैंने गोडी की है आज जो यहां पर प्लांट हो गई हुए थे सदा बाहर के उसको मैंने उखाड के फेंग दिया और इसके लावास का सीजन आफ होने वाला है तो यह मेरा यहीं पर लगा रहेगा इसको सर्दियों से बचाने के लिए हम नीचे ले जाते हैं लेकिन इस पार मैं नहीं लेकर जाओगा क्यूंकि यह इदर ही पढ़ा रहेगा उपर इसके शद्ध है तो डिरेक्ट सर्दी इस पर नहीं पड़ेगी और कराची मे यार सर्दी होती कहा है एक दो दिन तकरीबन तेस सर्दी होती इसके बाद फिर वही नौर्मल मुसम हो जाता है और यार मैं सोच रहो हूँ यहाँ पर आने वाले सीजन में बाहर के मुसम में यहां पर तीन गंबले रखूँगा एक दो तीन पर यहां से एक रसी जाएगी का यह अच्वा स्काहब पर तर्व किया पर लगाओंगा यहां फुर घृम किहाल हैं यह और बूली तो नहीं होगा student आले सीजन में होगा और ये देखें यार ये पता नहीं कौन सी चीज़े आती है उड़ती हुई और आज यार शेयद की मक्ही आई हुए बहुत सरी है आपको उड़ती हुए नज़र आ रही होंगे काफी आई है आज और इसके पते माशाला देखो यार कितने बड़े हैं और ये कल से ऐसे नीचे ग्रे में मतलब ये लड़के हुए पते हैं अभी तक ये खड़े नहीं हुए यार पता नहीं क्यों ये हो रहा है और हमारा गुले दाउदी का पोदा माशाला काफी प्यारा अ तो माशाला काफी इसके पूल पूल नहीं वह पते निकल आया थे तो इसके नहीं पते आ रहे हैं आप देसकते हैं बाई माशाला काफी प्यारा लग रहा है और इसकी नहीं नहीं शाके निकल रही है ये देखें इसके लावा ये दोनों प्लांट मैंने यहीं पर रख दिय है इनके बेच में और इसके नेपत्ते आ रहे हैं के नहीं आ रहे हैं लेकिन यह कभी गुलेरी खा रही है कभी चुड़िया तो फिलाल इसी कंडिशन थोड़ी लो है और इसके लावा यार हमारा गाडन देखो यहां पर गाडन जबने इतनी बड़ी गेट बनाई थी वह कित दैंथस के स्टीट माशाला काफी बड़े हो चुके हैं और काफी माशाला टाइम ले रहे हैं बड़े होने में मैं चाहता हूं जल्दी हो जाएं लेकिन इनको पता नहीं क्या है कि यह बड़ी नहीं रहे और जिस चीज़ को आप याद रखेंगे वो इतनी जल्दी नहीं बड़ेंगी जब मैं इसको छोड़ दूँगा एक दो दनों के लिए जब फिर उसके बाद जब आँगा तो यह काफी मुझे बड़े लगेंगे लेकिन अभी मैं हर गंटे के बाद इसको देखता हूं तो इसलिए मुझे इसमें फरक नज़र नहीं आता और कुछ सीड हमा चाहिए और अब तक्रिबन इसके दो बहुत सारे प्लांट ऐसे हैं जिनके चाड़ लीफ निकलने वाले हैं दो लीफ तो निकल आए उसके बाद अभी दो और निकलेंगे मतलब टोटल चार हो जाएंगे और कॉसमोस के सीड बाई यार यह बार में सीड क्यों बोल रहा हू हाँ तो यह मेरे पौदे हैं भाई इसकी कंडिशन आप देखें कोई की यार यह बहुत लंबे हो गए और यह जुक रहे हैं एक साइट पे तो जब मैं इसको रिपॉर्ट करूँगा शिप्ट करूँगा अलग पौदे में तो फिर क्या करूँगा कि इसको तक्रीबान गुलेरी है और यह हमारा चंबेली चंबेली के चंबेली के कंडिशन कुछ sooner थूचा की बीटा दें म्हाँ कुछ तो इनके बहु अधार मैं जा इजाली भूँ रहा था अभी अगर मैं यही भूवर नीचे चला जाता तो जब आता से गहें पौद में प dai इस जगाह से नह पेट में पड़े होते हैं यह पोदे तो इस बात का भई ख्याल रखना चाहिए और यार इसको मैंने कल पुरून नहीं किया पता नहीं क्यों मुझे मेरा दिल नहीं कर रहा था यार इसको पुरून करने का कि यह पर गाड़ेंगी खुब सुक्ती भी रखना ज़रूरी है और अंदर हमारी कुछ कल में पड़ी हुए हैं यह मैंने कल लगाई थी आज इसकी अपडेट दे रहा हूं फर एक अफ़ता बाद इसकी अपडेट दोंगा हां और यह जो मैंने कल में लगाई हैं इनकी भी रूटिंग शूरू हो चुकी थी यह मैंने नरसरी वाले से पुछा कि इसकी कलम लगती है मुझे पता था लगती है लेकिन मैंने उसने जैसे पूछा कि कलम लगती है दो उसने का यह भी द इसकी कलम नहीं लगती जो तूट गई थी तो उनकी भी रूटिंग शुरू हो जाएगी और इसके लावा मैंने यहां पर भी कलमे लगाई हुए मास्टर पॉर्ट में सुपा को मैंने काटा सारे फूल मैंने उपर आले काट दिये जो गुलेरी खराब करके गई वो सारे मैंने काट दिये यार दुख हो रहा है काफी और इनसान इतनी मेनत करता है फिर उसका बाद गुलेरी आके खराब कर जाती है बहुत ही दुख होता है और यह देखें हमारे रात की रानी की शाखें बाई पता नहीं इसको क्या है कोई इधर बागरा को इधर बागरा यह देखें यह सेट जा रही है यह से उपर जा रही है और एक यह रही है और एक यह भी है और इसके लावा हमारे चंबली की नहीं नहीं शाखें आ रही है या याश शुक्रे भाई ये देखें आपको नजर आ रही होंगी मैं बलर रटा देता हूं ये देखें इसकी शाखें नहीं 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 आ रही हैं और ये वाई इसकी भी आगी माशालला माशालला ये देखें इसकी भी शाखें नहीं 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 शूर निकल रहे हैं और इसके भी माशालला यार आज तो बहुत सारे खुश खबरी मिली है मैं और इसको भी मैंने कल काट दिया था क्यूंके काफी अजीब लग रहा था ये और हमारी जो एलो मिंडा की बेल और टिकोमा बेल लगी हुए इसको भी गुरौत हलकिल की जारी है मुश्कियां पर का करके इस जगासे यह जहां पर अंगुटा देख रहें यहां से सुराग करके ऐसे कील लगाता हूं और उसमें यह लगाता जाता हूं और तक्रिबां यह मेरे बास 6-7 बॉतले हैं कटी भी और यह कबार से जुगाड तो वही बात हो गई तो यार मैं सोच रहा हूं यहां प प्लांट लाँ जिनको गुलेरी भी नुक्सान ना पहुंचा है मैंने एक चीज डिसाइड की है जो मैं अभी करने जा रहा हूं वो यह है कि मैं वो प्लांट अपने गार्डन से खतम करूंगा जो जिसको गुलेरी नुक्सान पहुंचा रही है जैसे केना लेली हो गया केना लेली यह सारा यहां से खा गई ओपर आगी कोई भी शूट आपको नहीं नजर नहीं आ रही और इसके लावा और कौन है जो गुलेरी जिनको नुक्सान पहुंचा रही है बस यह एक और ही यह तो खतम करना इसको नानमुम्किन है यार यह जो आप देख रहे हैं चैना रोज इसको गुलेरी नकसान पहुंचाती है लेकिन अलका अलका लेकिन इसको मैं खतम ही नहीं करूँगा और यह भी तो यह तो सीजनले बैचा रही है तो अभी दो तीन मेनों के बाद मर जाएंगे यह पोड़े यहां पर यह बोतले लगाता हूं उसमें पोड़े लगाँगा जैसे यह होगा गया आई-टी-ाई-प्लांट ऐसे लाँगा और यार मशाहaldह काफी प्यारा प्लांट है यह सेकलाइट पोड़े है और मशाह ص opens यह बहुत यह आर यह आपके घर में पड़ाओगा तो जो काफी खुब्सुरत लगएगा और यह खुबसूरती में एजाफा कर रहा है तो मैं सोच रहा हूँ ऐसे दो तीन पोदे ऐसे लाँगा अगर चोटे मिल गए तो वरना पता नहीं है कि उनके पास चोटे होंगे भी या नहीं कि जब यह में लाया था तो यह थेली में लगा हुआ था आपने देखा होगा उस वक्त यह कहना लेनी के साथ ही लाय में देखता हूं यार नरसरी जाना पड़ेगा कल या परसू इसके लिए जी तो दोस्तों अभी शाम हो चुकी है और यहां पर आप देख रहे हैं बिल्कल खुश्क साली का महहल लगा पड़ा है और यह क्यों लगए यार मेरे पास पानी की किलत हो चुकी है पानी बिल्कल खतम होने वाले है टेंकी से और आज 21 तारीक है तो अभी तक मतलब पानी नहीं आया यार मैने में एक बार आता है पानी यार यह मसला है इस लागे में पानी को संबाल संबाल के बाई चलाना पड़ते है और मैं और वर्टन कर दूं पोड़ों की तो पोड़ों का भी नुक पसंदा ही होगी अगर पसंदा ही हो तो हमारे चैनल चेहर में गाड़ा को सब्सक्राइब करके फिर जाना ताकि आने वाली हड़ी वीडियो आप पहुंद सके अला हाफिज